Hello friends, welcome to study news. आज है एक जुलाई। एग्ज़ाम से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं हम उन्हें यहाँ सॉल्व करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. पहला क्वेश्चन है, हैप्पी डॉक्टर डे कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 28 जून, 29 जून, 30 जून, 1 जुलाई। हैप्पी डॉक्टर डे देश के महान चिकित्सक और पश्चिम बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री डॉक्टर विधान चंद्र राय को सम्मान देने के लिए मनाया जाता है। इनका जन्म दिवस और पुण्यतिथि दोनों एक जुलाई को पड़ती है, इसीलिए हैप्पी डॉक्टर डे भी एक जुलाई को मनाया जाता है। तो इसका उत्तर ऑप्शन डी एक जुलाई सही है। केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे में इस दिन को मनाने की शुरुआत की थी। सेकंड क्वेश्चन है, गुजरात का कौन सा जिला रेन वाटर हार्वेस्टिंग परियोजना को सफलतापूर्वक स्थापित करने वाला पहला जिला बन गया है? ऑप्शंस हैं सूरत, वडोदरा, अहमदाबाद और गांधीनगर। गुजरात में वडोदरा ज़िले ने ज़िले के एक हज़ार स्कूलों में वर्षा जल संचयन परियोजना को जिला प्रशासन ने नौ महीने में छः करोड़ की लागत से सफलतापूर्वक स्थापित किया है। यह सफलता हासिल करने वाला वडोदरा देश का पहला जिला बन गया है। तो इसका उत्तर ऑप्शन बी वडोदरा सही है। गुजरात की बात करें तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, मुख्यमंत्री विजय रूपाणी हैं और गवर्नर आचार्य देवव्रत है। भारत में सबसे लंबी कोस्ट लाइन गुजरात राज्य की है जो 1600 किलोमीटर है। थर्ड क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राष्ट्रपति द्वारा भारत के अटॉर्नी जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं मुकुल रोहतगी, गोपाल सुब्रमण्यम, के के वेणुगोपाल, हरीश साल्वे। राष्ट्रपति ने भारत के वर्तमान अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल को एक वर्ष के कार्यकाल के लिए पुनः नियुक्त किया है। वेणुगोपाल ने जुलाई 2017 में मुकुल रोहतगी का स्थान लिया था। इसमें और ऑप्शन की बात करें तो गोपाल सुब्रमण्यम 2009 से 2011 तक भारत के सॉलिसिटर जनरल के रूप में कार्य कर चुके हैं और हरीश साल्वे भारत के प्रसिद्ध वकील हैं। ये भारत ही नहीं बल्कि विश्व के सबसे महंगे वकीलों में से एक हैं। ये 1999 से 2002 के बीच भारत के सॉलिसिटर जनरल के रूप में कार्य कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने चीन के कितने मोबाइल ऐप्स पर बैन लगा दिया है? ऑप्शंस हैं उनचास, उनसठ, उनहत्तर और उनतालीस। तो अभी हाल ही में भारत सरकार ने चीन के उनसठ मोबाइल ऐप्स पर बैन लगा दिया है। तो इसका उत्तर ऑप्शन बी उनसठ सही है। ये प्रतिबंध सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा उनहत्तर ए के तहत लगाया गया है, जो ऐप्स देश की संप्रभुता और अखंडता, देश की रक्षा और राज्य और सार्वजनिक व्यवस्था की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए निर्णय लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस मंत्री ने micro food processing enterprises PMFME योजना शुरू की? ऑप्शन है स्मृति ईरानी, हरसिमरत कौर बादल, नितिन गडकरी और किरण रिजिजू। 29 जून 2020 को माइक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेज योजना का उद्घाटन खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने किया। तो इसमें answer option B Harsimrat Kaur Badal हो है। इसमें और ऑप्शन की बात करें तो स्मृति ईरानी भारत सरकार के अंतर्गत कपड़ा मंत्री तथा महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं और इससे पूर्व ये मानव संसाधन विकास मंत्री थी। नितिन गडकरी भारत सरकार में सड़क परिवहन और राजमार्ग, जहाजरानी, जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण मंत्री हैं। और किरण रिजिजू भारतीय जनता पार्टी के सचिव एवं भारत के गृह राज्य मंत्री हैं। Micro food processing enterprises Atmanirbhar Bharat अभियान का हिस्सा है। इस योजना में पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का निवेश होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के किस राज्य में कोविड 19 के थेरेपी के लिए प्रोजेक्ट प्लेटिना परीक्षण शुरू किया गया है? ऑप्शंस हैं महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान। महाराष्ट्र सरकार ने कोविड 19 के लिए सबसे बड़ा प्लाज्मा थेरेपी प्रोजेक्ट प्लेटिना परीक्षण शुरू किया है। प्लाज्मा थेरेपी करने वाला महाराष्ट्र देश का पहला राज्य होगा। इस योजना की पूरी फंडिंग सीएम रिलीफ फंड से जारी की जाएगी। इस समय महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे हैं, महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी हैं। सेवंथ क्वेश्चन है, the Yogini poems love and life नामक कविता किसकी रचना है? ऑप्शंस हैं डॉक्टर अदिशा दास, रीमा हुजा, करण पुरी और नासिरा शर्मा। ओडिशा की कवित्री डॉक्टर अदिशा दास ने the Yogini poems love and life कविता की रचना की है। यह कविता हीरापुर के चौंसठ योगिनियों पर आधारित है। तो इसका उत्तर option A doctor Adisha Das सही है। Doctor Adisha Das Amazon best seller का खिताब भी जीत चुकी हैं। और ऑप्शंस की बात करें तो नासिरा शर्मा को व्यास सम्मान 2019 से सम्मानित किया गया था इनकी रचना कागज़ की नाव के लिए। और रीमा हुजा ने बुक लिखी थी Maharana Pratap the invisible warrior और करण पुरी ने अभी हाल ही में पुस्तक लिखी है मी टू। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में क्षुद्र दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शंस हैं 27 जून, 28 जून, 30 जून और 1 जुलाई।
30 जून को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष विश्व क्षुद्र दिवस की छठी वर्षगांठ है। नाइन्थ क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ मिलकर खोलंगछू नदी पर बनने वाले 600 मेगावाट के run of the river project पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस है नेपाल, बांग्लादेश, भूटान और म्यांमार। तो भारत भूटान के साथ मिलकर खोलंगछू नदी पर बनने वाले 600 मेगावाट के run of the river project पर हस्ताक्षर किया है। इसमें 150 मेगावाट के चार टरबाइन के साथ भूमिगत बिजली घर को पंचानवे मीटर की ऊंचाई के एक ठोस गुरुत्व बाँध के साथ जोड़ा जाएगा। भूटान की राजधानी थिम्पू है और भूटान के प्रधानमंत्री लोटे सेरिंग हैं। लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के वन विभाग ने भारत का पहला लाइकेन पार्क विकसित किया है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और केरल। हाल ही में उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में लाइकेन पार्क विकसित किया गया है। तो इसमें इसका उत्तर ऑप्शन बी उत्तराखंड सही है। उत्तराखंड में लाइकेन की 600 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं और इनके संरक्षण के लिए इस पार्क को विकसित किया गया है। लाइकेन को कवक भी कहते हैं, इनके अध्ययन को माइकोलॉजी कहा जाता है। तो ये थे आज के important question. So thanks for watching this video. Please subscribe, like and comment.